तो कैसे हो, सब सही है? तो फाइनली रिवील हो चुका है Redmi का Note 10। जी हाँ, Redmi Note 10 4G variant. आपको पता है कि Redmi Note 10 का 5G variant भी आने वाला है, लेकिन 10 सर्टिफिकेशन में ऑफिशियली विथ इमेज और स्पेसिफिकेशन लीक हो चुका है Redmi का Note 10 का 4G variant, जो बहुत ही कमाल का देखने में मिल रहा है। ये फोन आपको बजट फोन होने वाला है जो 10,000 के अंदर आने वाला है, जो बहुत ही एग्रेसिव प्राइसिंग में आपको देखने को मिल जाएगा और सच में डिजाइन बहुत ही किलर निकल के आया। तो अगर आप वेट कर रहे थे Note 10 सीरीज का, जो आपको बहुत ही जल्दी इंडिया में देखने को मिल जाएगा, तो वीडियो में बने रहना। आज की इस वीडियो में Note 10 के बारे में पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो चलो फिर शुरू करें। तो देखो, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं डिजाइन के ऊपर। डिजाइन मेरे को पर्सनली बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा है और इस बार बहुत ही मेजर इंप्रूवमेंट है। बैक साइड से तो फोन बहुत ही ज्यादा अलग लग रहा है। Redmi की ब्रांडिंग भी आपको बहुत ही बड़ा बड़ा किया गया है, जो देखने में बहुत ही अलग रहा है। Camera सेटअप भी आपको Realme 7 के टाइप का लग रहा है, लेकिन कुछ तो अलग हुआ है Redmi की तरफ से, जो बहुत ही अच्छी बात है। क्वाड Camera मिल रहा है जो देखने में बहुत ही शानदार लग रहा है, साथ में पंच होल के साथ में आने वाला है जो आपको सेंटर डॉट पंच होल होगा। बात करते हैं कुछ बेसिक स्पेक्स के ऊपर कि इस फोन आपको क्या देखने को मिल जाएगा। तो 6.53 इंचेस का फुल एच डी प्लस वाला डिस्प्ले होने वाला है, जो आपको सेंटर डॉट पंच होल के साथ में आएगा, जो देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। फुल एच डी प्लस वाला है, मतलब आप टेन एटी पी वीडियोस का मजा उठा पाओगे। साथ में आपको आईपीएस डिस्प्ले मिलता है, एमोलेड फिर से नहीं होने वाला है, आईपीएस डिस्प्ले के साथ में आएगा और आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल जाएगा। सबसे ज्यादा इंप्रूवमेंट बैटरी में भी किया गया है, पांच हजार नौ सौ एम एच का मैसिव बैटरी का सपोर्ट है। जी हाँ, बैटरी से ज्यादा बोलना अच्छा रहेगा क्योंकि बैटरी बहुत ही ज्यादा बड़ी है इस फोन में, पाँच हजार नौ सौ एम एच का, जो देखने में बहुत ही शानदार लग रहा है। दो तीन रैम वेरिएंट में आपको ये फोन देखने को मिल सकता है। चार जीबी की रैम, छह जीबी की रैम के साथ में आपको ये आ सकता है और लीक्स आया कि एट जीबी रैम का भी वेरिएंट आपको मिल जाएगा। Four sixty four, six one twenty eight और एट टू फिफ्टी सिक्स, जो देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो देखो, बात करते हैं Camera के ऊपर, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इसमें आपको आठ एमपी का सेल्फी होगा जो आपको पंच होल के अंदर देखने को मिलेगा, जो देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। लेकिन इसमें जो बैक Camera होने वाला है वो बहुत ही अच्छा आपको मिल जाएगा। 48 एमपी का आपको क्वाड Camera के साथ में आएगा, जो देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। बाकी का Camera अभी तक लीक नहीं हुआ है, लेकिन हाँ 48 एमपी का क्वाड Camera सेटअप है, जैसा आप देख सकते हैं बैक साइड से, जो देखने में बहुत ही अच्छा निकल के आया है। लेकिन अब बात करते हैं इस फोन के प्रोसेसर डिपार्टमेंट के अंदर, जो बहुत ही कमाल का निकल के आया है। इस फोन आपको देखने को मिलने वाला है स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर, लेकिन I don't know why processor में आपको डाउनग्रेड देखने को मिल रहा है। जी हाँ, Redmi Note 9 सीरीज के अंदर आपको MediaTek का G85 मिलता था, जो बहुत ही ज्यादा पावरफुल था, लेकिन Redmi के Note 10 सीरीज के अंदर आपको स्नैपड्रैगन का 662 कर दिया गया है, जो एक डाउनग्रेड देखने में लग रहा है। पता नहीं आगे क्या होने वाला है, लेकिन हाँ, गीक बेंच के अंदर आपको यही प्रोसेसर लीक हुआ है, जो कुछ इस तरह का निकल के आया। डिजाइन भी आप देख सकते हैं, देखने में बहुत ही अलग लग रहा है और बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। ब्लू कलर में फोन बहुत ही हट के लग रहा है और बहुत ही यूनिक लग रहा है। देखने में पर्सनली बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है Redmi Note 10। Redmi Note 10 का आपको 5G variant भी इंडिया में आने वाला है, लेकिन ये एक बजट वेरिएंट होने वाला है जो 4G के साथ में आपको देखने को मिलेगा, जो आपको 10,000 के अराउंड ही आने वाला है। जी हाँ, जैसा कि स्पेसिफिकेशन निकल के आया है, स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग हम लोग प्राइस को जस्टिफाई करें तो इसका प्राइसिंग आपको 11 से लेकर 10,000 के अराउंड ही होने वाला है, उससे अंदर ही होगा। इवन मेरे को लगता है 10,000 9,000 का ये फोन होने वाला है, उससे बियॉन्ड नहीं जाएगा अगर स्नैपड्रैगन के 662 के साथ में आता है। लेकिन ज़्यादा चांसेस है कि ये इंडिया में आएगा तो इसका प्रोसेसर चेंज कर दिया जाएगा, क्योंकि बाकी सब चीज़ें तो आपको बहुत ही अच्छी देखने को मिलती है। बैटरी भी इंप्रूवमेंट किया गया है, सेल्फी कैमरा में डाउनग्रेड कर दिया है, लेकिन हाँ बहुत ही ज़्यादा अच्छा आपको स्पेसिफिकेशन देखने को मिल रहा है। देखते हैं अदर लीक्स आती है तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और हाँ बेल आइकन को भी टन से बजा देना, मतलब दबा दो यार, और क्या। तो कुछ इस तरह का Redmi का Note 10 सीरीज का 4G variant leak हो चुका है, मतलब ऑफिशियल आप कंफर्म ही मान लो 10 सर्टिफिकेशन में आ गया है, मतलब डेफिनेटली ये फोन बहुत ही जल्दी आपको देखने को मिल जाएगा। चाइना में लॉन्च होगा, उसके बाद ग्लोबली और इंडिया में ये फोन आ जाएगा, तो मैं आपको बता दूंगा, अपडेट कर दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लो और क्या। तो ठीक है व्यूअर्स, फिलहाल की वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और हाँ कोई भी सवाल सुझाव हो तो कमेंट जरूर करना, मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा। तो ठीक है व्यूअर्स, मिलते हैं, चल करते हैं अपने ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, hi fi.